हम लोग Applied Mechanist का Machine चेप्टर डिसकस कर रहे थे आज हमारे पास एक मशीन है भार उठाने वाली मशीन जिसका नाम है बेस्टन की व्यासांतरी घिरनी बेस्टन्स डिफ्रेंशियल पुली बेस्टन डिफ्रेंशियल पुली किसली की जाती है भार को उठाने के लिए देखते हैं किस टाइप की होती है इसमें दो पुली बलाग होते हैं एक को बोलते हैं उपरी पुली बलाग और दूसरा है हमारा निचली पुली बलाग ये इसको हम उपरी पुली बलाग बोलते हैं और यह है हमारा निचली पुली बलाग उपरी पुली बलाग एक दिढ़ादार से फिक्स रहता है इसलिए इसको हम क्या बोल सकते हैं अचल पुली बलाग भी बोल सकते हैं और नीचे वाला जो पुली बलाग होता वो उपर नीचे गती कर सकता है इसलिए इसको हम क्या बोलते चल पुली बलाक या चल बलाक भी बोलते हैं उपरी पुली बलाक में दो घिरनिया लगी होती हैं अलग-अलग ब्यास की जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं एक ये बड़े ब्यास की घिरनी है और एक उसके अंदर है छोटे ब्यास की घिरनी दोनों एक ही धूरे पर लगी होती हैं एक साथ बद होती है अर्थात एक घिरनी के गूमने पर दूरसा घिरनी भी उसी के साथ गूमता है यानि कि बड़ी वाली पुली जितना चक्कर लगाएगी उतना ही छोटी वाली पुली भी चकर लगाएगी अब इस पर भार को निचले वाले पुली ब्लाग पर लटके आ देया था यहाँ अब ये भार उपर उठता कैसे देखें इसमें एक सिरा रहित रशी होती है जिसको हम बड़ी पुली से होते हुए ले करके आते हैं और वो निचले पुली बलाग से यानि निचले पुली से फंसाते हुए उसको ले करके जाते हैं फिर उपर वाला पुली बलाग में जो छोटी घिरनी होती है उससे लपेट करके इसको ले आते हैं इधर उसके बाद जो ये बड़ी पुली पर होता है इसको रशी को उपर से गुजारते हुरे कर आते हैं और दोनों के एक साथ हम बद कर देते हैं इसलिए क्या होजाती एक शीरा राइत हो जाती है देखें जब इधर प्रियास पी लगा करके यह रसी को खीचा जाएगा तो क्या होगा इधर घिरनी पर इस दिशा में घुमेगी यानि कि बड़ी वाली घिरनी पर यह रसी लिप्टेगी जबकी इधर यह भार नीचे लटका होगा इस पुली पर तो इह वाली घिरनी क्या होगी? ये इस दिशा में घूमेगी यानि इस दिशा में बड़ी वाली पुली भी इसी दिशा में घूमेगी जिसकी वज़ा से छोटी वाली पुली पर रशी नीचे क्यों राएगे रथा इतना इसकी परीद होगी, माल लिजए कि बड़ी वाली पुली का व्यास D1 है, तो बड़ी वाली पुली की परीध कितनी हो जाएग naval d1, और इतना ही लंबाई की रचि बड़ी वाली पुली पर लिपटी जाएगी एक चकर में, घिकश? और छोटी वाली पुली पर रशी खुलेगी कितना खुलेगी एक चकर में ये भी पूरी परीद पर इतनी रशी होगी अब मान लिजे कि छोटी वाली पुली का ब्यास है capital D2 है तो इस पर रशी कितनी खुलेगी pi D2 इतना रशी खुल रही है जबकि इतना रशी उपर लिपट रहे चुंकि D1 का ब्याश ये D1 अधिक है D2 कम है इसलिए ये वाला मान अधिक होता है और ये वाला मान कम होता यानि कि रशी के लिपटने की दर अधिक होती है जबकि उसके खुलने की दर कम होती है तो इन्ही दोनों के अंतर के बराबर क्या होता है कि रशी उपर खिचती है तो अंतर कितना हो जाएगा पाई D1 माइनस पाई D2 इतनी रशी उपर की और खिचेगी यानि कि अब भार हमार उपर कितना जाएगा ध्यान से देखें, रशी उपर जाएगी, यानि कि इधर वाली भी इधर वाली, दोनों मिला करकी ये पूरा किधर लिपटेगी, ये इस तरफ, ठिक, अब क्यों एक तरफ ही इधर ही खीच सकती है, तो अब ये भार हमार उपर कितना उठेगा, ध्यान से देखें, अंतर कितन आ रहा था, पाई D1 माइनस पाई D2, ये इतनी रशी लिपटती है, तो इतनी रशी जब लिपटेगी, तो ये अब उपर कितना जाएगा, जितना कि इधर और इधर, दोनों को मिला करके, ये भार हमारा उपर उठेगा, तो यानि कि अब इधर रशी जब कि एक तरफ ही ल पान तू के बढ़ावर, ठिक, तो इतना अब भार हमारा उपर उठेगा, और प्रियास एक चकर में कितना दोरी खीचेगा अपने तरफ, जितना की बड़ी वाली परिद पर, जो बड़ी वाली पुली है, उस पर जितना की एक चकर में रशी खुलेगी, तो यानि कितनी र परियास पी द्वारा चली गई दूरी कितनी हो जाएगी, और भार द्वारा उपर चली गई दूरी कितनी हो जाएगी, पाई दी वन माइनस पाई दी टू अपन टू, तो यहां से क्या हो जाएगा, अब अगर जो हमें बलास्टी रेश्यो निकालना हो, तो कैसे निकालें में परलाष मोला ब्रावर क्या फार्मुला होता है प्रियास पी द्वारा चले fonal औरsp 9 चकर में कितनी दूरी चल रही है 1 पाई d1 कुछ अकोल बहुत पाई द्वार कितनी दूरी चल रहे हैं पाई D1 माइनस पाई D2 अपान 2 इसको हम नीचे रख देंगे शाल्व कर देंगे उपर दो जाएगा गुड़ा हो जाएगा कितना हो जाएगा 2D1 अपान में D1 माइनस D2 पाई उपर भी नीचे भी कैंसिल हो जाएगा अब इसी D1 D2 को हम आर के रूप में यानि रेडियस के भी लिख सकते हैं चुंकि जो आर डी बराबर कितना हो जाएगा 2R तो इसलिए D1 को में क्या लिख सकते हैं 2R2 तो बिलास्टी रेशों कितना हो जाएगा दो गुड़े दो यहां भी यहां भी बाहर निकालके कामन लिख काट दें पज़ेगा क्या उपर 2R1 अपान R1-R2 रेडियस के रूप में लिखने चाहें तो यह हो जाएगा ब्लास्टी रूप में लिखना चाहें तो जहां R1 है वहीं D1 और जहां R2 है वहीं पर D2 रख देंगे अब यह दिक जहां पर हम पुली परियोग करें वहीं पर पुली ना परियोग करके एक गीर परियोग करें यानि दातेदार पहिया और दोरी के अस्थान पर लगा दें हम चैन तब क्या फार्मूला बन जाएगा जहां R है वहीं पर क्या हो जाएगा दातों की संख्या R1 का मतलब बड़े पुली की तरिज्जा है या D1 का मतलब बड़े पुली का ब्यास तो वहीं पर क्या हो जाएगा बड़े पुली पर यानि बड़े गीर पर दातों की संख्या बटे में जहाँ D1 था वही पर क्या हो जाएगा बड़े गियर पर दातों की संख्या और जहाँ D2 था वही पर क्या हो जाएगा छोटे गियर पर दातों की संख्या यानि की फार्मुला क्या निकल के आएगा 2T1 upon T1 minus D2 देखें आता कैसे चुकि जिसकी ब्यास कोई भी पहिया हो उसका ब्यास जितना अधिक होगा उतना ही उस पर दातों की संख्या होगी यानि कि D अनकुरान पाती हो जाता है T यानि T फास दातों की संख्या और D क्या है ब्यास है यानि D जितना अधिक होगा उतना ही उस पर दाते बनेंगे नेकल लिख सकते हैं अगर दी अनुकाररणपाती है टीक है तो हम डीवन अपान डीटु को दीवन अपान आपम दीटु को कु演 में देखें तो यहां से अगर नीचे जो है हम डीवन काम ले ले क्या पार तो दीवन हैगँ में नीचे Kaw van लेंगे ऄंगे चांआ उस्टक में यहां कुछ नहीं तो एक बचेगा माइनर्ज कि यह दीट्ू अपांन में याथ यह दी वं यॉल डी-वन कंसल हो जाएगा 첫 जु से चेंदें आपन माइन एक ऊपर कैन्य को स्कते हैं दीट्व हपां मेंन हमनिक को wasn't के सकते हैं, T2 upon T1, यहां पर क्या हो जाएगा, 2 बटे में 1 minus T2 upon T1, तिछा गुड़ा करा देंगे, यहां क्या हो जाएगा, T1 minus T2 और यह T1 उपर चला जाएगा, क्या हो जाएगा, 2 T1, तेहीं से फार्मूला क्या जाएगा, 2 T1 बटे में T1 minus T2, यदि पुली के अस्थान पर हम गियर परियोग करें तो जहां T1 क्या है बड़े गियर परदांतों की संक्या और T2 क्या है छोटे गियर परदांतों की संक्या है यह हो जाता हमारा बिलास्टी रिशियो का फार्मूला अब हमको mechanical advantage निकालना होगा तो क्या करेंगे यदि मालने efficiency 100% यानि कि वो आधर्स मर्शीन है तो क्या करेंगे नीटा बराबर क्या रख देंगे एक हम जानते हैं नीटा बराबर क्या होता है mechanical advantage बटे में velocity ratio यह एक है यानि के mechanical advantage बराबर क्या हो जाएगा बिलास्टी रिशियो के तो जितना बिलास्टी रिशियो आया वही क्या हो जाएगा हमारा mechanical advantage आगे बढ़े है अगला heading है साधार पहिया दधा धुरी simple wheel and axle यानि इसमें क्या लगा होगा एक खुईल यानि पहिया लगा होगा और एक क्या लगा होगा एक्षल यानि धुरा देखें यह हमारी machine कुछ इस टाइप की होती है इसमें एक ये पहिया है और ये है हमारी एकसाद धुरी धुरी के साथ पहिया फिक्स बदा होता है यानि कि यद पहिया गुमेगा तो उसी के साथ ये धुरा भी गुमेगा जितना पहिया गुमेगा उतना ही धुरा भी गुमेगा यद पहिया एक चक्कर लगा रहा है, तो धुरा भी एक चक्कर ही लगाएगा, ठीक, जिस दिशा में पहिया घुमेगा, उसी दिशा में धुरा भी घुमेगा, ये धुरा दोनों तरब से बेरिंग के सहारे सपोर्ट पदान करता है, बेरिंग के सहारे ये धुरा दोनों को भार अगर जो डबुलू को उठाना है तो क्या करते हैं इसमें दो रश्ची प्रियोक करते हैं एक रश्ची को हम इस धूरी पलपेट देते हैं किसी पॉइंट पर बांद करके रश्ची इस टाइब के कुछ रश्ची हम बान pillars देते हैं ठीक और एक रश्ची हम इसी पहीया पर बाद देते हैं ठीक उसी परकार इसमें भी धुरे पर भी एक छोर को हम इसी धुरे पर बाद देंगे और दिशे छोर को हम नीचे लटका देंगे जिस पर बहार डबलू लटकेगा ठीक अब इस पर जब हम पी प्रियाश लगा करके रशी नीचे खीचेंगे तो यह हमारा पहिया कुछ इस दिशा में घूमेगा इस दिशा में घूमेगा तो इधा तो रशी खुलेगी यानि प्रियाज पी लगा रहें खीच रहें तो रशी नीचे आती जाएगी इस दिशा में और इधा ध्यान से देखें तो जब यह इस दिशा में घू माते हैं, तो भार कितना ऊपर ऊठ रहा है? माले जी हम इस पहिये को एक चक्र उमा दें, यानि कि हम प्रियास P को इतना लगाए कि वो रशी को इतनी लंबाय तक हीचे कि ये पहिया जो है वो हमारा एक चक्र लगा जाएं, एक चक्र लगाया गया रशी कितनी खुलेगी इदर पाई d यदि इस पहिए का ब्यास चैपटल डी हो इस पहिए का ब्यास चैपटल d हम माल लें तो रशी एक चक्कर में कितना खुल जाएगी पाई d यानि कि परियास हमारा कितना धूरी चलेगा πائ 2D لمبائی के बराबर और उसी एक चक्कर में इस दुरी पर रशी लिप्टेगी कितना मानिज़े इस दुरी का व्यास small D है तो इसकी परिद के बराबर एक चक्कर में इस पर रशी लिप्टेगी यानि कि परिद कितना हो जायेगा इस दुरी का πائ 2D ठिक अब इसी इसमाल डी के बराबर ये भार हमारा उपर उठेगा क्योंकि इसमाल पाई इसमाल डी के बराबर रशी इस दूरी पर लिप्टेगी तो उतना ही रशी उपर खीचेगी यानि कि उतनी लंबाई अब ये भार हमारा उपर उठेगा उतनी दूरी उपर उठ जाएगे यानि कि भार द्वारा चली गी दूरी कितनी होजेगे पाई इसमाल डी और प्रियास द्वारा चली गी दूरी कितनी होजेगे पाई कैपिटल डी अब हमको बिलास्टी रेशियो निकालना हो तो क्या करेंगे प्रियास द्वारा चली गी दूरी बटे में लगा देंगे भार द्वारा चली गी दूरी तो यहां से क्या निकल जाएगा हमारा बिलास्टी रिशियो का फर्मूला तो प्रियाद द्वार्य चली की दूरी कितना है pi capital D भार द्वार्य चली की दूरी pi ismall D pi से pi cancel यानि capital D upon small D, ये क्या हो जाता है बिलास्टी रिष्यों का फार्मूला अब येद D के अस्तान पर हम R प्रियोक करना जाई यानि की पही का ब्यार्श और इस्माल डी के स्थान पर धूरी का बयार्श तो D बराबर Capital D बराबर 2 Capital R, जहां capital R क्या है बड़े जो पहिया है यानि की हुइल उसका तिरिज्ज़़ है और बटे में क्या है इस्माल डी यानि की 2R जहां R क्या है धूरी की तिरिज़़़़् है तो यहां से दो से दो कैंसेल यहां तो यहां तिरिज्जा के रूप में फार्मूला आजाएगा कैपिटल आर अपान इसमाल यहां यहां पर भी यहां में निकालना होगा तो क्या करेंगे आदर्स में मानेंगे और आदर्स में के लिए इफिसेशाएएंशी एक होती है जैब इफिसेशा याने नीटा कामा एक होगा तो मhakeनिकल एड्वांटेज अंपानल यहां होता है यहां से हमचनेदे कर देंगे बहाबर ब्लास्टीर रोशो तो जीतना 15डवांटेज़ आया हो देखते हैं क्या है यानि कि हम इसको मान सकते हैं यह संसोधित रूप माना जा सकता है इसको इसमें भी क्या होता है एक एकसल है धुरा जिसके साथ यह पहिया बद रहता है यह सेम पिछले जैसा है लेकिन यहाँ पर एक एकसल और आजाता है जिसका ब्यास थोड़ा सा कम होता है यानि कि यहाँ पर दो धुरे परियुक के जाते हैं जबकि दोनों धुरे एक साथ बद रहते हैं दिड़ता के स एक बड़े ब्यास का दुरा होता और एक होता है छोटे ब्यास का दुरा और एक होता हमारा पहिया पहिये को माली एक है कि ए हमारा एक पहिया है जिसका ब्यास केप्टल डी है भी हमारा बड़े ब्यास का दुरा है जिसका ब्यास इसमाल डी वन है C हमारा छोटे ब्यास का धुरा है जिसका ब्यास इसमाल D2 है ये धुरा भी दोनों साइड में बेरिंग के साहरे सपोर्टेद रहता है इधर भी और इधर भी इसमें एक रशी को हम इस पहिये पर किसी एक बिंद पर बाद करके लपेट देते हैं और उसका दूसरा सिरा नीचे लटका देते हैं जहां पर प्रियास पी लगा जाता है दूसरी रशी को हम क्या करते हैं कि एक रशी के एक सिरे को हम किस पर लपेटेते हैं बड़े ब्यास वाले एक्सल पर और दूसरे सिरे को छोटे ब्यास वाले एक्सल पर लपेड़ेते इसमें ये सावधारी बरतनी होती है कि इस रशी को जो दूसरी रशी है इसको इस तरीके से लपेटेंगे कि बड़े ब्यास पर ये रशी लिप्टे जबकि छोटे ब्यास के एक्सल पर रस्षी खुले यानि कि दोनों की दिशाएं उल्टी रहेंगी कि एक पर रस्षी लिप्टी जाएगी और दूसरी पर रस्षी खुलती जाएगी और इन्हीं दोनों रस्षी के सारे हाप पर लगा दिया जाता एक पुली जो होती है जिसको हम बोल सकते हैं चल पु प्रयास भी को नीचे खीचेंगे तो क्या होगा यह इस दिशा में घुमेगा ऐसे इस दिशा में घुमेगा पहिया तो पहिया के साथ change fix है हमारा दूरा तो यानि दूरा वह इस्जितिसा में घूमेगा तो रशी इस पई यह लिपटे की और इधर इस दिसा में यह एक्सल भी घूमेगा छोटे भ्यास्ला तो इसमें क्या होगा रशी खुलेगी यानि इधर रशी लिप्टेगी और रशी खुल रही है तो यह एक चक्कर घुमा दें यानि कि इस पहिये को हुई को हम यह दी चक्कर यह एक चक्कर घुमा दें यानि रशी को इतना खीचें कि यह पहिया हमारे एक चक्कर घुम जाए तो अब कितना एक चक्कर घुमेगा जब पहिया यानि कितनी दूरी घुमेगा पाई कैप्टल डी के यानि कि इसके परीद के बराबर तो इतनी ही रशी नीचे खिचेगी यानि कि प्रयाज पी पाई कैप्टल डी दूरी नीचे आ जाएगी यानि प्रया लेगी इसके परीद के बरावर पाई डीवन और इधर एक्सल छोटे वाले ब्याश के दूरे पर रसी खुलेगी कितनी खुलेगी इसके ब्याश के इसके परीद के बरावर तो छोटे वाले रूरे की परिति किती हो जाएगा पाई इसमाल डी तु यह पाई इसमाल डी टु छूल रहा है और पाई Gir वन लिपट रहा है इसी पर रशी लिपट रहें डी 1 अधिक है डी 2 कम है यानि कि रशी लिपटेगी अधिक जबकि खुलेगी कम तो दोनों के अंतर के समानपाती ये भार हमारा उपर उठता जाएगा अब अंतर कितना हो जाएगा पाई इसमाल डीवन माइनस पाई इसमाल डीटू यानि इसी अंतर के बराबर रशी इस पर लिपटती जाएगी अब रशी इधर लिपटी जाएगी तो इधर भी है इधर भी आनि दोनों को मिला करकर रशी इधर लिपट रही है तो अब भार कितना उपर उठेगा भार इसी के आदे के बराबर जैसा कि अभी पीछे देखे हैं तो पाई इसमाल डीवन माइनस पाई समाल डीटू अपान टू इतनी भार उपर उठेगा इतनी दूरी भार उठेगा आनि भार द्वार चलीगी दूरी क्या हो जाएगी पाई समाल डीवन माइनस पाई समाल डीटू अपान में टू अब भास द्वारत चली की दूरी निकल गया और प्रयास द्वारत चली की दूरी निकल गया तिहां से हम क्या निकाल देंगे बिलास्टी रेशियो देखें क्या है प्रयास पी द्वारत चली की दूरी क्यातना हो जाएगा पाई capital D यह हम एक चक्कर के लिए मानन है कि एक चक्कर की बात हो तो अगर जो कितना भी चक्कर लागा है सेम हो ही आएगा तो कि यदि प्रियास भी जितना दूरी आगे बढ़एगा उसी के शामानपाती भाष्ट भी बढ़ेगा तो हम एक मानक मानके एक चक्कर के लिए बात करते हैं, उसी के लिए हम बेगा अनुपाद निकाल लेते हैं, यह हमारा आजाता है फार्मूला, ठीक, अब प्रयास द्वारा एक चक्कर में कितना दूरी चलेगा, पाई कैप्टल डी के, पाई कैप्टल डी, भाद द्वारा कितना दूरी चलेगा, क्योंकि धूरे B पर लिप्टी डूरी की लंबाई एक चक्कर में कितना था पाई D1 और छोटे धूरा जो C है उस पर उतर रही डूरी यानि खुल रही है तो उसकी लंबाई एक चकर में कितनी होगी पाई D2 तो अंदर कितना अंतर होगा पाई D1 माइनस पाई दी टू इसी अंतर के बेराबर वो डूरी ऊपर लिफ्टे की अब भार उपर उत्ता उठे गा पाई दी वन माइनस पाई दी टू अपान डू ये हो गया हः द्वारा चली गई दूरी और ये हो गया प्रयाज द्वारा चली गई दूरी बिलास्टी रोस्यों का फार्मूला क्या होता है प्रियास द्वारा चली गी दूरी बटे में भार द्वारा चली गई दूरी प्रियास द्वारा चली गी दूरी पाई कैप्टल डी है भार द्वारा चली गी दूरी पाई D1 माइनस पाई D2 अपान टू है ये उपर चला D1-D2 अब इसी को ब्याश के रूप में लिखना चाहें तो उसको ब्याश के रूप में भी लिख सकते हैं क्या होगा Capital D को हम लिख सकते हैं 2 Capital R 2 Capital R हो गया Small D1 को 2 R1 Small D2 को 2 R2 तो 2 से 2 यह cancel हो जाएगा यहां से 2 कामन ले ले तो यह दो गुड़े 2 कामन और यह दो गुड़े 2 कितना होगा चार 2 से कार्ट ते कितना बचेगा उपर 2 2 R बटे में R1 माइनस R2 यह आजाता है ब्लास्टी रिश्यो का फार्मूला अब यह दि Mechanical Advantage को निकालना होगा तो यहां पर भी होई चीज क्या करेंगे आदर्स मसिन के लिए मानेंगे नीटा बरावर यान इफिसेंसी एक तो यानि इसके लिए क्या हो जाएगा Mechanical Advantage बरावर आजाएगा ब्लास्टी रिश्यो के और ब्लास्टी रिश्यो हम लोग निकाली चुके हैं तो यह क्या हो जाएगा Mechanical Advantage भी यह कुछ इस टाइब का होता है हमारा वर्मेंड वर्म हुईल देखें इसमें एक इसक्रू यह लगा होता है जिस पर यह चूडिया बनी रहती है इस टाइब की चूडिया बनी होती है इसी को हम वर्म भी बोलते है यानि कि यह एक सिंपल स्क्रू होता है जिसको हम यहाँ पर वर्म बोल रहे है और उसी से अटेच हुआ एक गियर होता है यानि दातेदार पहिया होता है जिसको हम क्या बोलते है वर्म हुईल या वर्म पहिया यानि इसके दो मुख्य भागव है एक वर्म हो गया और एक क्या हो गया वर्म हो यानि वर्म पहिया पर ही उसी के साथ सेम एक्सल पर बदा होता है एक ड्रम ये जिस पर डोरी लिप्टी रहती है और उस डोरी का एक्सिरा नीचे लटकेता है जिस पर हम भार डबलू को लटक देखें इसमें बेरिंग के सारे इस वर्म को सपोर्ट दिया जाता है और उसी वर्म पर एक सिरे पर लगा दिया था हैंडल यह हैंडल जिस पर हम पर्यास पी लगाते हैं माल जिए कि हैंडल की जो त्रिज्य हो कैप्टल आर है और यह जो पिछ है वर्म का जो पिछ है वो कितना है इसमाल पी और दोनों चुंकि मेश कर रहे हैं एक साथ मिल करके चल रहे हैं वर्म और वर्म पहिया इसलिए जो पिछ वर्म का होगा वही पिछ वर्म हुल का भी होना चाहिए यानि कि दोनों की पिछ कितनी हो जाएगी इसमाल पी देख लेते हैं पिछ क्या होती है पिछ क्या होती है दो संगत दातों जो नजी की दाते जो है उनके संगत बिंदों की बीच की दूरी क्या कहलाती है पिछ यानि कि माने कि एक दाते का हम यह छोले रहें तो दू दूसरे दाते का भी वही छोल लेंगे उसके नदीक वाले यह इधा यह वाला चोर ठीक तो इन्ही दोनों के बीच की दूरी क्या कलाएगी पीछ या इसी को हम यहां पर चूड़ी में देखें तो यहां पर भी होई होगा यह अगर जो इसमें हम इस पॉइंट को ले एक चू कि दो नजदीकी दातों के संगत बिंदों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं पिछ कहते हैं अब इस प्रियासपी के सारे प्रियासपी हम इस हैंडल पर लगाते हैं और इस हैंडल को ऐसे गुमाते हैं यानि कि इसको ऐसे गुमाते जाएंगे तो यह वर्म हमारा ऐसे गुम समता जाएगा अब यह दिकोई भी इसकुरू हो उसको एक चक्कर घूमा दें तो कितना आगे बढ़ता है अपने पिछ के बराबर जितना इसकी पिछ होती है उतना ही आगे बढ़ता है ठीक माल जे कोई स्कुरू है जिसको हम कहीं पर फिट कर रहे हैं तो इसको एक चकर घुमाएंगे तो कितना आगे बढ़ेगा अपने पिछ के बराबर और एक चकर घुमाने पर इसकुरू जितना आगे बढ़ता है उसी को हम क्या बोलते हैं लीड एक चक्कर घुमाने पर इस्कुरू जितना आगे बढ़ता उसी को हम क्या बोलते हैं लीड अब इसमें आता है जैसे चूडियां भी कई टाइब की बनी होती है जो इस्कुरू पर चूडियां बनी होती है कई टाइब की बनी होती है यह सिंगल स्टार्टेड, डबल स्टार्टेड, तिरपल स्टार्टेड, ऐसे मल्टी स्टार्टेड होती है अब यदि सिंगल स्टार्टेड होगा चुड़ी तो उसमें एक चक्कर में अपने पिछ के बराबर आगे बढ़ेगा लेकिन अगर जो double started होगा तो वो screw एक चक्कर घुमाने पर पिछ के दुगुने के बराबर आगे बढ़ेगा यानि उसका lead कितना हो जाएगा 2P और यह 3 started होगा तो उसकी lead कितनी हो जाएगी 3P इसे परकार यह yarn started होगा तो उसकी lead कितनी हो जाएगी yarn into P यहाँ पर हम लो single started thread की बाद कर रहे है यहाँ पर हम यह मान रहे हैं कि यह चोड़ी बनी होई इस पर यह क्या है single started है यानि कि एक चक्कर घुमाने पर इस worm को जब हम एक चकर घुमाएंगे कितना आगे बढ़ेगा एक पिछ के बराबर यानि कि अब यह परियास पी को हम लगा करके इस handle के सारे इसको घुमाएं तो एक चकर जब इस handle को लगा देंगे हम पूरा तो यह हमारा worm भी एक चकर घुम जाएगा एक चकर जब यह घुमेगा तो कितना आगे बढ़ेगा यह पिछ के बराबर यानि कि यह कितने को धके लेगा इस वर्म पहिये के एक दाते को आगे धके लेगा अब इस टाइब का इधर हम गुमार है तो यह हमारा ऐसे घुमेगा यानि कि यह हमारा गी यह वर्म पहिया इस दिशा में घुमेगा तो एक चकर जब हम लगा देंगे इस हैंडल का यानि कि वर्म जब एक चकर हमारा घूम जाएगा तो ये दाता दार पहिया कितना आगे बढ़ेगा एक दाते के बराबर एक दाता जितना जगा लेता है बनने में उतना दूरी इसको ये इधा धकेल दगा अब यदि परियास द्वारा एक चकर की बात करें कि एक चकर लगाने पर परियास कितनी दूरी चल ला है मा लेजे इसकी तरिज्या कितनी है जहां पर हैंडल लगा हुआ है आर है capital R तो एक चक्र का मतलब अब ये परीद की जिसकी तिरिजया क्या हो जाएगी capital R हो जाएगी अब इस परीद की लंबाई निकालना होगा तो क्या होता है परीद की लंबाई 2 pi R तो हो जाएगा 2 pi R यही को pi D भी लिखते हैं यानि कि प्रियार स्पी द्वारा एक चक्कर में चलीगी दूरी कितनी हो जेगी, टू पाई कैप्टल आर, ये तु निकल गया, प्रियार द्वारा चलीगी दूरी, अब एक चक्कर में भाल द्वारा चलीगी दूरी निकाल ले तो बिलास्टी रिशियो निकल जाएगा देखें एक चक्कर जब लगा रहे हैं तो ये दातेदार पहिया कितना आगे बढ़ रहा है एक दाते के बराबर माल जे इस दातेदार पहिये पर यानि वर्म होईल पर टी दाते बने हुए हैं तो जब ये वर्म एक चक्कर लगाएगा तो एक दाते के बराबर ये वर्म पहिया आगे धके लेगा यानि कि वर्म वर्म पहिया के एक दाते को आगे धके लेगा अपने एक चक्कर लगाने पर तो हम जानते हैं क्या माने हुए हैं कि जो वर्म पहिया है उस पर कितने दाते बने हुए हैं टी दाते यानि कि इसका T दाता कब आगे बढ़ेगा यानि पूरे कब आगे बढ़ेंगे जब ये वर्म पहिया पूरा एक चक्कर लगा लेगा यानि कि T दाता बढ़ेगा एक चक्कर में एक दाता अगर जो बढ़ाने की बात हुई तो एक दाता कितना बढ़ेगा एक बटे टी चक्कर में अब एक बटा टी चक्कर यदि वर्म पहिया लगा रहा है तो उसी एक्सल पर बधा हुआ यानि उसी दूरे पर बधा हुआ हमारा ये ड्रम तो ये ड्रम भी कितना चक्कर लगाएगा एक बटा टी चक्कर लगाएगा जाल लगाएगा एक बता टी चक्कर अब डृम की त्रिज्या मालज़े इस्माल आर हे यeg बटे T गुडे 2 pi small r ठीक एक बार फिर से देखें प्रयास द्वारा चली की दूरी तो हम लोग निकाल लेंगे माल जिए एक चक्कर की बात करें तो एक चक्कर में प्रयास पी कितनी दूरी चला है 2 pi capital r बहुत ही आसान है अब बात करते हैं इस बहर का बहर के लिए जब ये व चक्कर लगाने पर इस वर्म होईल के एक दाते को आगे ड़के लेगा एक दानता जब आगे जाये गा मान लिजे कि इस वर्म होईल पर कितने दाते है टी जब नाता आगे बढ़ेगा तो एक चकर एक चक्कर लगाएगा अजब एक दाता आगे बढ़ेगा तो किता चक्कर लगाएगा एक बटे टी चक्कर बेक बटा टी चक्कर यदि वर्म हुईल लगा रहा है तो उतना ही चक्कर ये ड्रम भी लगाएगा चुंकि ये ड्रम भी इसी वर्मुविल के एक्षल पर दिड़ता से फिक्स किया गया तो एक बटा टी चक्कर लगाया गया ये हमारा ड्रम और यदि ड्रम को एक चक्कर लगाना हो तो कितना दूरी तैं करेगा टू पाई इसमाल आर यहनि कि ड्रम जब एक चक्कर पूरा लगा लेगा तो इस पर रशी कितनी लंबाई की लिपट जाएगी टू पाई समाल आर की और जितनी रशी उपर लिपटेगी उतना इभार उपर उठता जाएगा तो 2 pi small r कब लिप्टेगी जब ये पूरा drum एक चक्कर लगा लेगा लेकिन कितना चक्कर लगा रहा है यदि हम इस वर्म को एक चकर गुपा रहे हैं तो ये drum कितना चकर लगा रहा है एक बटा T चककर तो एक चककर गुपाने पर 2 pi small r दूरी लिपट रही रशी तो एक बटाटी चक्कर लगाने पर एक बटाटी गुड़े में टूपाइस माल आर यहां से आ जाएगा यह अब इतनी रशी इस हैंडल के एक चक्कर घुमाने पर इस डरंप लिपटेगी यानि इतना ही लंबाई के बराबर यह भार हमारा उपर उठेगा तो यह क्या हो जाएगा हमारा भार द्वारा चलीगी दूरी पता हो गया प्रियास द्वारा चलीगी दूरी पता हो गया तो अब हम बिलास्टी रिश्यो निकाल सकते हैं माल लिजे कि वरम पहिए पर दातों के संगे कितना कैपिटल टी द्रम के तरी जैस मालार हत्थे की जो लंबाई हो कैपिटल आर है अब हत्थे को एक चक्कर गुमाने पर प्रियास द्वारा चलीगी दूरी कितनी आ रही है टू पाई कैपिटल आर जो हैंडल एक चक्कर पूरा कले रहा है तो वरम पहिए को कितना आगे धके लाए एक दाते के बराबर वरम पहिए को एक दाते को आगे धके लाए आउ जानते हैं कि जब वरम पहिए टी दाता चलेगा तो एक चकर उसका कंप्लीट होगा यानि एक दाता पर कितना चक्कर एक बटा टी चक्कर और वर्म पहिये के साथ ड्रम भी गूम रहा है यानि कि ड्रम भी कितना लगाएगा एक बटा टी चक्कर तो एक बटा टी चक्कर में ड्रम पल लपेटी गई डोरी की लंबाई कितना हो जाएगा एक बटा टी गुड़े 2 pi small r यही लंबाई क्या हो जाएगी भार द्वारा चली गई दूरी भार W द्वारा चली गई दूरी बरावर का हो जाएगा द्रम पल पे टी गई दूरी की लंबाई यानि कितना 1 अपन T गुड़े 2 pi r यानि 2 pi r upon capital T तब यहाँ से आ जाएगा वेगान पाथ हमारा यानि विलास्टी रिशियो vr क्या हो जाएगा प्रियास P द्वारा चली गी दूरी बटे बहार W द्वारा चली गी दूरी प्रियास द्वारा चली गी दूरी निकाल चुके हैं 2 pi capital r बटे में बहार द्वारा चली गी दूरी T उपर जाके गुड़ा हो जाएगा यानि T upon 2 pi small r 2 pi से 2 pi cancel हो जाएगा यानि बचे का क्या r T बटे में small r यह आ जाएगा हमारा विलास्टी रिशियो का फार्मुला अब आदर्स मसीन मान ले तो efficiency क्या हो जाएगी हमारी एक तिहां से क्या हो जाएगा mechanical advantage बराबर efficiency गुड़े blast ratio efficiency है एक यानि कि mechanical advantage बराबर हो जाएगा blast ratio के blast ratio हम लोग निकाल चुके r T बटे में small r ठिक अगला हमारे पास machine है screw jack screw jack का नाम तो सुना ही होगा screw jack किस सिधान पर काम करता है pinch के सिधान पर यानि कि pinch का सिधान क्या कहता है कि एक चक्कर गुमाने पर pinch कितना आगे बढ़ता है अपने pinch के बराबर pinch के बराबर यानि कि एक चक्कर गुमाने पर pinch जितना आगे बढ़ता है उसी को lead बोलते है और यदि screw single started है यानि कि जो उस पर thread बनी हुई है चूणिया कटी हुई है वो single started है तो pinch कितना आगे बढ़ेगा अपने pinch के बराबर जाता है भारी भार को उठाने के लिए यानि अधिक बोज है उसको उठाने के लिए screw jack का प्रियोग हम लोग करेंगे जैसे इसका हम लोग देखते हैं कि car bus या truck कोई भी पहिया या बदलना हो या कोई और मरम्मत के लिए या उसको उठाने की ज़रूद पड़ती है तो हम उसी के axle पर यानि धूरे पर क्या लगा देते हैं screw jack screw jack के सारे उस गारी को मुँपर उठा देते हैं और अपने मरम्मत को कर लेते हैं अब screw jack हमारे दो type के होते हैं एक होता है simple screw jack यानि साधार screw jack और एक होता है differential screw jack यानि ब्यासांतरी screw jack सबसे पहले हम लोग देखेंगे simple screw jack को बहुत ही आसान इसकी सनचना है यह हमारा screw jack इसमें का होता है एक यह screw है यह पूरा जिस पर यह चूड़िया बनी हुई है चूड़िया बनी हुई है जब इसको handle के सार इसी screw पर आगे लगा होता handle और इस screw के उपर एक head बना होता है जिस पर हम उठाने वाले भार को रख देते हैं यानि कि इसको जिस भी भार को उठाना होता है यही पर रखते हैं उसको और यह screw किसमे फिक्स होता है एक body में जिस पर internal thread कटी होती है जिसी को हम क्या बोलते हैं nut या debory बोलते हैं इस body में internal thread कटी होगी और यह जो screw है इस पर कितना यह rod पर outer यह external thread वाह चूड़ि कटी होती है हम इस screw को घुमाएंगे तो यह क्या करेगा उपर बढ़ेगा और उसी को उल्टा दिशा में घुमा देंगे तो नीचे आएगा तो मालीजे एक चक्कर की बात करें और इसी handle पर प्रयास पी लगाते हैं मालीजे एक चकर लगा रहे हैं handle के द्वारा तो एक चकर जब लगाएंगे तो प्रयास कितना दूरी चलेगा इसकी तरिज्या मालीजे कैप्टल आर है तो यानि एक चकर घुमेगा तो यह इस टाइब का ऐसे घुमेगा तो क्या करेगा यह एक circle complete करेगा तो इस ब्रीज की कितनी हो जाएगी तो पाई कैप्टल आर अब इतना है दूरी प्रयास चलेगा यह प्रयास दोरा चलेगी दूरी क्या हो जाएगि कैप्टल आर अब भार हमारा कहा पर रखा हुआ है इस इसक्रू के हड़ पर यहाँ पर तो अब प्याच हमारा कितना यानि इस्कुरू कितना हमारा उपर उठेगा इस्कुरू हमारा इस पिछ के बराबर जितना इस्कुरू का पिछ होगा ये स्माल पी उतने के बराबर ये इस्कुरू हमारा उपर उठेगा यानि कि बार हमारा पिछ के बराबर उपर उठिजाएगा एक चकर गुमाने पर तो बार कितना दोरी ऊपर उठा इस स्कूरु के बराबर और प्रियार कितना दोरी चला है टू-पाई क्यप्टल-र तो यहाँ से विलास्टी रश्यों हम लोग निकाल लेंगे विलास्टी रश्यों बराबर प्रयाज द्वारा चली की दूरी कितना आया है 2PiC P, और भार द्वारा चली की दूरी कितना आया है 5K बराबर, तो क्या हो जाएगा हमारा यहां देखें, माल जे कि हंडल एक चक्कल लगा रहा है, हंडल के एक चक्कल रहें, प्रयाज P द्वाराज चली की दूरी कितनी हो जाएगी, टू पाई केप्टाल र, और स्कुरू के एक चक्कल लगाने पर या एक पिछ के आगे बराबर आगे बढ़ता है, जितना उसका प स्कुरू पर बना हुआ है, तो भार द्वाराज चली की दूरी कितनी हो जाएगी, उसके पिछ के बराबर, तो बिलास्टी रेशू कितना हो जाएगा, प्रियास द्वाराज चली की दूरी, बटे, भार द्वाराज चली की दूरी, प्रियास द्वाराज चली की दूरी, टू पाई कैप्टल र, पिछ है इसमाल पी, तो यह क्या हो जाएगा, टू पाई कैप्टल र, अपान इसमाल पी हो जाएगा, बिलास्टी रेश्यो का फ में में कहने कि इड्वांटेज कितना हो जाएगा इफिजेंशी गुड़े बलास्टि एश्यो इफिजेंशी का मान एक आईड्यल मशीन के लिए इंटु बलास्टि एश्यो यानि में लुग निकाल चुके हैं तू पाइज क्रेपिटल आर अपवाण में इसमाल पी अगला है डिफ्रेंशियल स्कूरू जैक यानि ब्यासांत्री स्कूरू जैक ये भी सिंपल स्कूरू जैक के जैसा ये थोड़ा साइस में अंतरा आता है यानि उसी का समसोधित रूप इसको मान सकते हैं देखें वहाँ पर क्या था केवल एक स्कूरू परियोग किया जा रहा था सिंपल स्कूरू जैक में केवल एक स्कूरू होता था यहाँ पर दो स्कूरू होगा एक को बोलते हैं छोटा स्कूरू जिसका पिछ हम लोग मान हैं इसमाल पी भी और एक है बड़ा स्कूरू ये जिसके पिच को हमारे है इसमाल पी ए देखें ये बड़ा स्कृू जो होता उसके बाहर यानि आउटर थ्रेड और अंदर इंटर्नल थ्रेड यानि कि बड़े स्कृू पर इक्स्टर्नल और इंटर्नल यानि वाह और आंत्रिक दोनों चूडियां कटी होती है जैसा कि यहां पर हम लोग देख पा रहे हैं बाहर वाली जो चूरी हमें दिख रही है बाहर जो ठेड़ बनी हुई है किस पर? बड़े वाले श्कुरू पर बहर यह ठेड बनी हुई है और इसी के अंदर इंटर्नल ठेड़ भी यहां पर बनी हुई है यानि बड़े वाले स्कूरू पर इक्स्टर्नल और इंटर्नल दोनों थ्रेड बनी होती है और यह कहाँ पर गुमता है इस बाडी में इस बाडी में गुमता है जिसमें इस बाडी में भी चूडिया बनी होती है इस चूरी में ये हमारा बड़े वाला इस्क्रू है उसका External Thread इस body के International Thread में fix होता है और इसी बड़े वाले इसक्रू के अंदर होता है इंटर्नल त्रेड और उसी इंटर्नल त्रेड में चलता है हमारा ये छोटा वाला यानि कि जब इसको घुमाएंगे तो यह भी हमारा उपर नीचे करेगा देखें कैसे यह काम करेगा इसमें जो छोटे वाले स्कुरु पर चूटी बनी होती है जिस डारेक्शन में बड़े वाले स्कूरुप भी चूडी यानि कि यह वाला है जिसके हेड पर हम भार लगते हैं छोटे वाले स्कूरु पर ही उपर भार जिसको उठाना उसी को रखा जाता है। नाब कि दोनों यहाच के उपर उठ रहा है तो यह कितना आएगा यह उचे आएगा क्यों कि जब इसको हम इस direction of mileage घुमा रहे हैं तो इस body में internal thread में यह आगे बढ़ेगा जैसे कि हम लोग nut bolt tight करते हैं माली जी यह bolt हो गया और यह हो गया bolt तो जिस type ही से हम nut को घुमाते जाते हैं या bolt को घुमाते जाते हैं तो यहाँ पर क्या हमारा body यानि कि यह nut fix है और इस screw यानि कि bolt को हम घुमा रहे हैं तो यह क्या करेगा उपर बढ़ेगा और शी के अंदर यह हमारा छोटा screw है तो जब इसको इस direction में घुमाएंगे यानि कि इसमें जो internal thread बना होगा वो क्या काम करेगा है अब nut का काम करेगा तो यानि कि वो nut भी internal इसी direction घुमेगा तो इस इस direction घुमेगा तो इसको मान सकते हैं और इस direction घुम रहा है तो बात एक ही होती है ठिक यानि कि यदि टाइट हो रहा हो तो चाहे हम इसको कलाकवाइज गुमाएं या इसको एंटिकलाइज गुमाएं तो यह नत या बोल्ट आपस में टाइट ही होंगे यहां पर सेम वही केस है कि यदि इसको हम इस कलाकवाइज डारेक्शन में घुमा ये वाला जो छोटा स्कूरू है वो अंदर जाता हो परतित हो नीचे जाएगा ये स्कूरू जो छोटा वाला है क्योल उपर और नीचे हो सकता है ये घूमता नहीं है घूमता कौन है इसके अंदर चूड़ी बनी बड़े वाले स्कूरू के ठीक तो आब देख रहे हैं कि जो बड़े वाला इस्क्रू है वो उपर बढ़ रहा है जबकि छोटे वाला इस्क्रू नीचे आ रहा है तो बड़े वाला इस्क्रू एक चक्कर में कितना उपर बढ़ेगा अपने पिछ के बराबर पिए और छोटा वाला इस्क्रू कितना नीचे आएगा अपने पिछ के वाला इस्क्रू है उसका पिछ अधिक है यानि ये उपर अधिक जाएगा जबकि नीचे कम आएगा तो इन्हीं दोनों के अंतर के बराबर बहार हमारा उपर उठेगा यानि कि पी ए माइनस पी बी इसी अंतर के बराबर बहार उपर उठेग। यानि भारद द्वालश चली गी दूरी क्या हो जाएगी। P A wow P B जएाँ P A क्या है चोटे च्रू का पीछे सरी बडे च्रू का पीछे और P B क्या है चोटे च्रू का पीछे. नीचे लगा होता है handle handle को जब एक चकर गुमाएंगे तभी ये screw हमारा एक चकर गुमता है अब हमार लिजे कि जो handle की लंबाई है वो कितना है capital R तो एक चकर गुमाएंगे तो ये किया करेगा हमारा एक circle complete करेगा जिसका radius क्या जाएगा capital R तो ये पूरी परिद कितनी होगे यानि कि प्रयाद द्वारा चली की दूरी है कितना होगा 2 pi capital R तो प्रयाद द्वारा चली की दूरी कितनी होगे 2 pi capital R और भार द्वारा चली की दूरी कितनी होगे P A minus P B यानि दोनों पिचों के अंतर के बराबर तो यहां से बिलास्टी रिश्यो क्या हो जाएगा हमारा प्रयार द्वारा चली गई दूरी बटे बहार द्वारा चली गई दूरी प्रयार द्वारा चली गई दूरी कितना है 2π, capital R, बहार द्वारा चली गई दूरी कितनी है P, A, minus P, B mechanical advantage निकालना हो तो माल जिए कि या एक ideal machine है तो उसके लिए efficiency कितनी हो जाएगी एक, यानि mechanical advantage कितना हो जाएगा नीटा यान efficiency गुड़े, blast ratio efficiency का मान एक blast ratio तो कितना हो जाएगा mechanical advantage बराबर blast ratio blast ratio हम लोग निकाल चुके है 2π, capital R, बते में P, A, minus P, B यह हो जाता है हमारा mechanical advantage और blast ratio ठिक ओके, थेंक्यू